कि नमस्कार दोस्तों रादे रादे तो आज के वीडियो में मैं आपके साथ सीए फैनल का जो मेड 24 का डिटी का पेपर हुआ है इसका डिटेल में रिवी शेयर करूँगा साथ में यह भी बताऊंगा कि आपका जो next paper IDT का होने वाला है 14th को उसकी preparation आपको कैसे करनी है क्योंकि आपको IDT में 3.5 दे मिल रहे हैं तो आप IDT में काफी अच्छा score कर सकते हो इस बार और IDT का पेपर ऐसे भी आसान आता है बाकी पेपर के मुकावले IDT का पेपर काफी आसान आता है तो उसकी preparation कैसे करनी है और आज जो IDT की marathon होने वाली है इसमें वो क्यातिया कवर करने वाले है उसके वारें भी बताऊंगा सबसे पहले अपन IDT के पेपर की बात करें तो paper average paper था कोई ज्यादा paper tough नहीं था कुछ लोगों को तो paper आसान भी लगा कुछ लोगों को हो सकता अब अरेज लग सकता हो क्योंकि थोड़ा theory type का part ज्यादा था बाकी MCQS में आसान थे और descriptive part जो था वो इस paper का average था तो paper आराम से manage किया जा सकता था अगर category wise देखें descriptive part की बात करे है अपन category wise तो category A से 58 marks का descriptive part था और B और C वाला जो category है उससे लगबख 30 marks का आपका descriptive part था MCQ में जो questions आये हैं जो मैंने बात करें उससे पता चला तो MCQ में ज्यादा तर category A वाले MCQ जो chapter हैं उनसे पूछे गए थे अब अपन बात करते हैं डीटी के paper की तो डीटी के paper में जो पहला question है आपका जो हमेशा से आता है total income निकालने का पी जीवीप का question नोर्मल question था adjustment में इसमें नोर्मल थे अगर देखा जाए question में कुछ भी special adjustment नहीं था अगर अपन देखें कि question में सारे cover थे या नहीं थे तो सारे के सारे cover थे एक adjustment सोड़ा सा नया था ये closing stock वाला अगर आप देखोगे तो बाकि सारे के सारे आपके देखे हुए adjustment थे कुछ adjustment तो मैंने अल्रेडी आपको capital gain से section 54 के उपर ये question बना के पूछ लिया basic capital gain की calculation करनी थी section 54 लगाना था और second वाला part जो है four marks का ये dim dividend का पूछ लिया dim dividend का अलग से question बना के पूछ लिया तो ये question भी आराम से manage किया जा सकता था इसका बाद इसका बी वाला part जो है ये आपका एना टेक्सेशन का question था same question तो नहीं लेकिन पूड़ा similar type का question आपको देखने को मिल जाएगा इसमें देखो वो net of TDS अगरा का खेल भी था net of TDS का कैसे खेल था इसमें देखो दे रखा था dividend net of TDS dividend receipt था जो कैसा है net of TDS आपने को ग्रोस अगरा करना था और dividend किस पर था GDR पर ध्याहन देना आप जीडियार जीडियार के लिएक section है नोन रेजिडियंट को अगर जीडियार से अगर इंकम होती है तो उसका एक section है अगर आपने पढ़ रखा हो तो 115 AC वो लगा कि अपने को ग्रोस अगरा जो भी था वो करना था इसके बाद एक FTS वगरा का point दे रखा था तो यह question आराम से manage कर सकते थे तो दिडियंट का यहाँ आपन को ग्रोस अप करना था दिडियंट की इंकम का बाकि यह question आराम से manage हो सकता था इसके बाद आपन देखे question 3 का a part जो हमें इसा से charitable trust का आता है इस बार भी charitable trust का था charitable trust में वही theory type के question आई total income निकालने का या एक गिट्रेक्स का question नहीं आया वही theory type के question इसमें question इस बार भी पूचे गए इसमें पहला part जो था इसमें वह तो आपका 115 BBI पे given income निकालना था यह आप आराम से कर सकते थे और second part में registration के regarding जो registration procedure है उसके regarding question पूच लिया यह भी किया जा सकता था अगर आपने इसके बाद इसका जो बी वाला part है यह question आसान था same type का question आपको question में मिल जाएगा six marks का question था इसमें बस एक चीज़ ध्यान रखने थी कि 115 BAC follow कर रहा है तो उसके according आपको यह question करना था 115 BAC में बस एक चीज़ का ध्यान है इस question में special कि chapter six है के deduction आपको नहीं मिलेंगे तो अगर वह आपने ध्यान दे दिया होगा तो यह question आपका आराम से ठीक हो गया होगा पूरा का पूरा क्योंकि इसके बाद आपन फोर्थ के एक ही बात करें फोर्थ का यह वाला part आपका जो फिक्स होता है में इसका एक छोटा सा केस लो का point other point में डाल रखा है वही था था ठेकेंड वाला part जो था यह भी आसान था 194C और 194I के बेस्ट पे question था यह और इसके बाद लास्ट वाला जो पार्ट है इसमें यह आपका 194C ऊपर था तो यह question भी आप आराम से manage कर सकते हैं अगर आपने चेप्टर रिविजन भी देख रखा है उसके shortcut भी कर रखें तो भी यह question आप आराम से कर सकते थे एक आपको NGA का प्रोजन आना जी और एक transfer pricing का आम से निकालन करने का कुछ नहीं दे रखाते हैं अगर लोजिक नहीं लगता आप से तो आप सीधा shortcut लगा के भी कर सकते थे आराम से कोशन किया जा सकता था इसके बाद शिप्त का ये वाला part फुरदा theory part होता है मैंने आपको बताए था तीन points में आता है यह तीन में से दो question करने होता है जिसमें एक तो pure case low होता है एक तो case low के basis पे था फर्स्ट आला पाट यह तो case low के basis पे आपको करना था अगर आपने latest case low वगर आपड़ रखें यह सेक्शन 271C अगर आपने देख रखा है तो किया जा सकता था कि 271C में पैनल्टी नहीं लगती है अगर कोई जन्यून रिजन है तो फिर पैनल्टी से आप बच जाते हो अल्यडी नोट्स में सब कवर था आराम से आप यह कर सकते हैं इसके बाद फिप्त का बी वाला जो पार्ट है यह आपका जो आपके इंटरनेशल टेक्स के थेयरी वाले चेप्टर्स है बोले टेक्स कंवेंशन टेक्स ट्रिट्टी वगरा वगरा उनसे पूछा गया जिसमें फोर माक्स का कोशन तो एक्सचेंज ऑस इंफोर्मेशन का सिंपल कोशन था अगर आपने कंसर्ट बूप प पसे प्से प्सेम का नया कॉशन था यह कहीं मिलेगा भी नहीं है आपको मोडिल में ज़रूर मिल जायेगा बाकी यह कोशन किया जा सकता था टुआक्स का छोड़ के इसके बाद 6 के एक ही बात करें 6 में देखो तो तीन पार्ट में आता है को बताया भी था उसमें मेरेथन में 6446 का यह जो है 6 marks का कि इसमें फर्स्ट पार्ट कर दिया 6 marks का जो आपका tax audit वाला question था same to same question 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 bank में भी यह आपके यह module में भी है RTP वगरा में भी शायर था कि MTP वगरा में किसी में उसमें भी आया था तो यह तो किया जा सकता था अगर आपने question देख रहा था तो टेक्स audit का इसकी बाद इसका second वाला part 4 marks का यह गार वाले chapter से था theory ज्यादा थी क्योंकि question six अगर आप देखोगे तो question six में आपको theory theory दिखेगा question five भी पुरा theory type का दिखेगा theory type मतलब theory लिखनी हो पड़ती है आपको एक तरीके से question four में भी देखोगे तो चलो तो फिर भी question three देखोगे तो इसका बी वाला part तो प्रैक्टिकल है लेकिन यह वाला जो charitable trust वाला question है यह भी एक तरीके से लाश्ट अट्ट हमें अगर आप देखोगे तो लाश्ट अट्म का भी इसी लेवल का है था एवरेज लेवल का पेपर आया था इस बार भी डिटी का पिपर आपना अगला paper संबालना है जो है गया एवरेज और कुछ लोगों को तो वो आसान भी लग रहा है और आई डीटी का पेपर कभी टफाता नहीं है अगर आपने इसमें अच्छे मार्ग से स्कॉर कर दिये तो आपका प्रूट भी एक अच्छा जाने वाला है और आई बेस का कुछ खतरनाक नहीं आने वाला तो आप आई डीटी को अच्छे से कर सकते हो कुछ और आपको प्यारी करने नहीं है आई बेस वगरा कुछ पढ़ना नहीं आपको सिधा आई डीटी आपको पढ़ना है तो आज आपकी मेरतन होगी फुरेंदर सल लेंगे मेरतन भी पुरा कस्टम और जीएस्टी आपका की के टेगरी ए और भी पढ़ना आज मेरतन देख ली जीएस्टी की के टेगरी ए और भी देख लेना और कस्टम रेंगे लेट हैँ इन में क्या देखने है आपको एक तो नोर्स गो ठूरू करने नोर्स री रिसोर्स में डाल रखें में वेब साइट पे वहां से है तो उसका वीडियो को सब लोगों को छेल्प होगे ऐसे है अगर आप ITC का वीडियो देख लोगे तो आपको देखने ही तो यह को यह वाला को शुन वाला जो वीडियो है यह जरूर देखि ले ना उसमेंस एक पुछ मिलेगा यह आप क्या होगा मिलने के कोई चांस नहीं है आई डिटी में तो फिर भी एक आ गया हो सकता आई डिटी में भी एक आज आजाए बाकी तो पूरा का पूरा कोपी पेस टाइप का ही आपको मिलने वाला है तो यह वीडियो जरूर देखना है आपके 14 मार्क्स वहाँ आने के पूरे के पूरे चांस हो जाएंगे 14 नहीं तो कम से कम 12 मार्क्स तो आप उसमें स्कोर करने लोग इसके बाद यह तो जरूर देखने हैं आपको इससे प्रेक्टिस भी हो जाएगी क्या पता कुछ कोपी पेस्ट आ जाएंगे तो यह दो वीडियो के दो वीडियो है और एक कॉश्चन का इटिस वाला है यह तो जरूर देखने है आपको काफी अच्छा वेटेज होता इसका एक कॉश्चन तो आपका कंपल्सरी आता है यह 14 मार्क्स का और इसके कुछ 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 पॉइंट्स तक भी यह पूछा जाता है तो इसको अच्छे से देखना आपको इस वीडियो को तो इसको छोड़ना ही नहीं और और MCQ के वीडियो भी आपको ले लिस्ट में मिल जाएंगे आपको कोई केप्टर डिटेल में करना है तो साथ में अगर आप अधर आप ऐसा घर्दोगे तो इस बार काफी तगड़ा जाने वाला है गुरूप न का भी जाएगा और गुरूप तू का भी जाएगा अगर दोनों का गया तो बोट गूप वावी आच्छा रिजाएग्ट इस पार जाने के chances हैं और IBS से घबराना मत, IBS का भी विपर नोर्मल ही आएगा, नोर्मल मतलब कुछ case studies copy paste भी आ सकती है और कुछ questions भी copy paste आ सकते है तो वहाँ तो आपको copy paste करना है, बहरानी की बात है इन्हीं सभी के लिए पहली बार वो paper हो रहा है अगर new course की बात करें तो अपन तो इस तरह से आपको IDT की preparation करनी है ITC के questions का जो वीडियो है जैसे DD का total income का वीडियो था वैसे ही ITC के questions का वीडियो है जिसमें computation of GST liability, compulsory question जो आता है उसके सारे question करवा रखे है total question करवा रखे है, DD में तो फिर भी मैंने 9694199200 इस पर आपको IDT के डाउट भेजने है इस पर आपको IDT के जो भी डाउट आए आप भेज सकते हो मेरे नम्मर पर IDT के डाउट मत भेजना आप इस नम्मर पर भेजना 9694199200 तो अभी के लिए इतना काफी है थेंक्यू सो मच रादे रादे हरे क्रिशना